आज मैंने आलू से पापड़ बनाए, जिसके लिए मैंने आलू को छील के ग्रेट कर लिए हैं। उसके बाद मैंने उन्हें अच्छे से एक पेस्ट तैयार किया आलू का। आलू का पेस्ट को मैंने एक बर्तन में ट्रांसफ़र करके आलू को जितना मैंने आलू लिया है उसका दोगुना पानी लेके मिक्स कर लें। उसके बाद गैस पे चढ़ा के अच्छे से पका ले। यह देखिए जैसे जैसे हमारा आलू पकेगा वैसे वैसे हमारा बैटर थिक होता जाएगा। जब बैटर थिक हो जाए तब हम उसमें थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च ऐड करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग काली मिर्च या जीरा भी ऐड कर सकते हैं। जब बैटर ठंडा होने के बाद आप इस तरह से एक प्लास्टिक ले लें, उसमें ऑयल पहले से ही लगा लें, नहीं तो पापड़ चिपक जाएँगे, निकलेंगे नहीं। आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े कोई भी पापड़ बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे पापड़ बनाए हैं, आप अपने हिसाब से बनाएँ। यह देखिए फ्रेंड्स, हमारे पापड़ अब सूख गए हैं। देखिए कितने अच्छे पापड़ निकले हैं, ना टूटे हैं ना फूटे हैं, बिल्कुल अच्छे से गोल गोल निकले। मैं आपको एक पापड़ तल के भी दिखाती हूँ। यह देखिए कितने आसानी से और इजी तरीके से आप पापड़ बना सकते हैं। यह रेसिपी बिल्कुल आसान है, कोई भी बना सकता है और आप भी बना के ट्राई करें और बताएँ आपको यह हमारी रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching, like and comment, subscribe करें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस।